नमस्कार आप सभी का स्वागत हैं इंडिया खवर लाइद मैं मैं हूँ अनुक पांडे सनातन सिडी हिंदू सबसमीति के सदस्यों ने शेशन इस्तित सिद्यसरी शक्ति पीट से एक रेली निकाली जो रेल्वेश शेशन पार करके शेर पुरा इस्तित सी एम हाउस तक पहुँची जहां सी एस फी विकास फांडे को मुक मंत्री के नाम प्रेसिद ग्यापन सौबा गया सनातन स्री हिंदू सबसमीति के अद्यक्ष अतुल तिवारी का कहना है कि तीन दिन पहले कलेक्टेड में ग्यापन देने पहुँचे थे जहां कलेक्टर मुक मंत्री के नाम से फ्रेसिद ग्यापन लेने खुद नहीं आए उनकी हट धर्मिता के चलते ग्यापन कलेक्टेड में चिस्पा करके आ गए थे आज रेली निकालकर सीएम हाउस में ग्यापन दिया गया है अब हम बिदीशा से पद्यात्रा करते हुए भूपाल तक जाएंगे जहां सीएम हाउस में मुक मंति को ग्यापन सौपेंगे मेडिया से बात करते हुए उन्होंने यह भी बताया कि हिंदू उस सब समीते के सदस्यों का कहना है कि दुल्गा उस सब के लिए जो गाइडलाइन ते की गई है वह धर्म बिरूदी है उसे हटाया जाना चाहिए बिदीशा से एलन चौवे की एक रिपोर्ट आज ग्यापन की पिरति लिपी देने आयए थे ग्यापन हम 3 दिन पहली जाँ 2 दिन狂 पहली कक्लेक्टर महोदय के लेकिन कलमल ने नहीं आए तो यह ग्यापन जो हम जिस संबंद में दे रहे हैं माननी मुखमंतरी महोदाय के लिए दे रहे थे और मुखमंतरी महोदाय का जो ग्यापन है वो कलेक्टर की जुम्मेदारी बनती है कि वो स्वयम आकर उसको प्राप्ट करें और मुखमांत्री महोदाय तक प्रिशित करें लेकिन उनकी हट धर्मिता के चलते हुए आज हमें उस ग्यापन की पृति प्रिशासन से मुखमांत्री महोदाय से हम मांग कर रहे थे इसी संबंद में आज भोपाल में वी एक विशाल प्रदर्सान हिंदू उससब समीती और हिंदू संटन भोपाल में प्रदर्सन कर रहे हैं आज हम पहले तो यहां से नेपट कि आप भोपाल के प्रदर्सन में सामय लोंगे और कल सुभा नौ वजे सिद्वेशेरी सक्ति पीट स्टेशन से विदीशा के सभी गणमान नागरेक सनातन श्री हिंदू समीती परिवार के सभी शदर्च मिलकर वि लोग हैं अज धर्मपर ही सारे दवस्ता हैं पूरे कानून फूरी हम एक जाई लाइन के लोग धर्मिक आस्ता हैं लिद्वेशा गर्मिक आयोजन इन पर सारे रोक लगाई जा रही है तूंकि मद्दबृदेंस में उत्टुना हो पूरे राइने तिक दल पांच पांच gamma प्राब गाइड लाइन जारी की गई है जिसमें प्रतिमा की उचाई पंडाल की साइज और विवेन चीजों पर हम पर रोक लगाई गई है उस संबन्द में हम सीम हाउस विदीशा में यहां पर ग्यापन देने आये थे चुकि हम कलेक्टर विदीशा को भी ग्यापन देने य लेकिन हमने पूरे यहां पर हिंदू समाज के सारे संगठन सनातन हंदू सब समीटी के बेन अरतले वहां गये थे और इसके साथ ही जितने भी लोग ब्यापारी गान हैं जो की दुरगा उस सब से लेकर इनकी दोजी रोटी चलती है वो सारे संगठन भी हमारे साथ से.